हालो गाइस मां याय व esos सथुन वेलगम बैक टो माइ चैनल तो आज मैं आप लोगों के साथ रिवियू करने वाली हूं बेभी डव नॉरिशिंग मेबी लौशन का तो गाईज हैill्स आप लोग देख सकते हैं कि मैं इसे तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बता सकती हूँ तो इसलिए मैंने इसका रिव्यू आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ इसके ओपर यहां पर मैंशन किया हुआ है डिच मॉश्चर डीपली मॉश्चराइज इसकिन पॉर 24 आवर्स यह जो है डीप अच्छा लगा गाइज है को सब्सक्रीन वह बहुत सारे क्रिम वहाช है बहुत ब्हुत सारे अच्छा लगा है कि बहुत ज्यादा स्टीकी लगते हैं डिचल्स के लग本ा सारे आई उसके अधर संल Gün को मॉस्चराइज कि बहुत सेंकिल सारे को शुच्चे के सर्वति Babiglay protection तो जब खेलती है तो इसको पसीना आता है उसकी बाद अगर हमने कोई मौस्चराइजर उस पर अप्लाय किया हुआ है उसकी स्किन पर तो वह बहुत ही ज्यादा चिप चिपा लगता है तो वह मुझे अच्छा नहीं फील होता तो इसलिए जब मैंने इसको ट्राइ किया बेबी डव लोशन को तो गाज मैं आप दोगों को बताती हूँ कि इसको ट्राइ करने के बाद ये विंटर्स तो समर्स के लिए मुझे बहुत अच्छा लगा विंटर्स में क्या करती हूँ इसके साथ मैं कोई क्रीम भी अप्लाय क तो इसके साथ मैं वह भी एपलाइ करती हूं तो इसे अच्छा मॉस्ट्राइजेशन मिल जाता है बच्चे की स्किन को बट समर्स के लिए जो है मैं इसको यूज करती हूं तो बिल्कुल भी स्टिक्टी नैस जो है बिल्कुल फील नहीं होती है तो मैं इसे अपनी बेबी के अपने लिए भी यूज करती हूं और मैं इसे अपने लिए भी यूज करती हूं जैसे कि जब मैं रात को सोने के लिए जाती हूं तो मैं इसे अपने लिए भी यूज करती हूं जैसे कि जब मैं रात को सोने के लिए जाती हूं तो सारे दिन जब हम लोग काम करते हैं तो हा 26 10 18 जो है इसकी एक्सपाइरी है यूज बिफोर 24 मन्स तो इनफ टाइम है गाइस 24 मन्स एंड यह एक 200 ml का पैक है और यहां पर इसका जो है प्राइस मेंचन किया हुआ है आप लोग देख सकते हैं 180 रुपीज येस तो यह 180 रुपीज लिखा हुआ है यहां पर बट यह मैंने नाइका से ओफर से मंगवाया था तो यह वहां से मुझे 130 रुपीज का पड़ा है तो आप लोग इसे वहां से जो है ओडर कर सकते हैं अपने लिए दैन यहां पर उपर लिखा हुआ है देख सकते हैं बेबी डव यार बेबी स्किन इस ब्यूटिफुल बट अज अ मदर य करें अजनल सखेंदेश का पड़ा बेव ड्यूटिफे कहले पने और युनिक रिच नुटिफुल पार यूटिप फॉसस्ट फुटिफुल अधर अपनेगव इस सप्छ वख कर ने ही पाद हैं आप इस इस अप्ला करने की वैसे ज़ूरत नहीं होती है बद जैसे अगर ब कि यह दो हैं फिल के पार दो अफ्य क्रिशन का पिल उसके बाद हम इसे रियाप्लाइब कर सकते हैं जो इसकी समयल है वह बहुत ज्यादा सूधिंग है कोई इतनी ज्यादा मुझे पेजी आखी स्मयल नहीं लगी जो कि बच्चे को बना अनकमफर्टेबल लगी हैं हमें अनक आपको आफटर बात यूज़ करना है और बेबी की स्किन पर एंड उससे मसाज करना है और इसके बाद बेबी की स्किन बहुत ही ज्यादा अच्छी हो जाएगी और मैं आपको दिखाती हूं इसको तो यह दिखी गाइस कि मैंने लोशन यहां पर लिया है तो आप देख सकते ह इस तरीकी की कंसिस्टेंसी है और इक वाइट कलर का लोशन है यह और इतना ज़्यादा रनी लोशन नहीं है कि यह बह जाए अच्छा लोशन है और जब आप इसे अप्लाइ करेंगे तो यह बहुत ही जल्दी स्किन में जो है अब्सॉर्ब हो जाता है बहुत अच्छा मॉ यह लेकर आती रों थैंक यू बाबाइ